Hello dear students, welcome to science and fun 9th and 10th। तो आज के चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं फूड रिसोर्सेज के इम्प्रूवमेंट के बारे में। आपको पता चल गया होगा कि ये थोड़ा सा बोरिंग चैप्टर होने वाला है, पर नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आज के लेक्चर को हम काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाएंगे। अब देखो, इस चीज में सबसे ज्यादा हमें क्या पढ़ना है। आपने वो गाना सुना होगा ना, मेरी देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती। तो यहाँ पे हम उसी तरह से पढ़ने वाले हैं। हमारा जो देश है इंडिया, सबसे ज्यादा एग्रीकल्चर के लिए जाना जाता है फॉर अ सस्टेनेबल लिविंग। यहाँ पे 70% of the population are dependent directly on agriculture. क्या है इस चीज का मतलब? improvement in food resources जो आज का हमारा चैप्टर है, ये थोड़ा बहुत उसी से लिंक्ड है। कैसे लिंक्ड है? क्योंकि हम यहाँ पे किस तरह से अपने फूड रिसोर्सेज को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसके बहुत सारे वेज एंड टेक्निक्स के बारे में जानेंगे। आपको पता है कि हमारे देश में, हमारी कंट्री में बहुत सारे अलग-अलग पार्ट्स में अलग-अलग तरह के स्टेपल फूड होते हैं। कहीं पर फिशेस को स्टेपल फूड माना जाता है, कहीं पे सीरियल्स स्टेपल फूड होते हैं, कहीं पे वेजिटेबल्स को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखा जाता है as a staple food. So how can we improve the food resources? जब इतनी ज़्यादा वैरायटी होगी तो उन वैरायटी को इम्प्रूव करने के बारे में भी हमें सोचना होगा। तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे वैरायटीज को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, फिर जितने भी क्रॉप्स हमने प्रोड्यूस किए हैं उन प्रोड्यूस्ड क्रॉप्स को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, फिर उन्हें प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हैं, और फिर जब हम उसे सप्लाई करते हैं तो किस तरह से उसकी मैनेजमेंट होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। साथ ही साथ हम ये भी पढ़ेंगे कि कैसे पोल्ट्री फार्मिंग होती है, किस तरीके से उनको भी मैनेज किया जाता है, बी कीपिंग यानी कि एपीकल्चर के बारे में हम सीखेंगे। उसके बाद हम लोग सीखेंगे कि किस तरह से फिशेस की प्रोडक्शन होती है कोस्टल रीजन्स में। आपको पता है कि हमारा कंट्री एक तरह से सेमी आइलैंड की तरह है, तो यानी कि half of the land is near the coastal region. तो उस कोस्टल रीजन में सबसे ज्यादा स्टेपल फूड क्या माना जाएगा? फिशेस। ऑफ कोर्स जितने भी मराइन एनिमल्स होंगे उनको कहीं ना कहीं हम एज अ फूड रिसोर्स की तरह यूज करते हैं। तो this is what we are going to study in this chapter. So it is going to be very interesting. और अगर अभी तक आपको लग रहा था कि बहुत ज्यादा बोरिंग होने वाला है, पता नहीं कौन कौन सी फार्मिंग टेक्निक्स पढ़ाने जाने वाले हैं, तो ऐसे कुछ भी नहीं है। हम बस ये जानेंगे कि आखिर एक किसान, एक फार्मर जब एक क्रॉप को ग्रो कर रहे होते हैं तो उनको कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है और वो किस तरह से सारे प्रॉब्लम्स को टैकल करते हैं, किस तरह से अपने फार्म लैंड को मैनेज करते हैं, किस तरह से अपने क्रॉप्स को मैनेज करते हैं, और वहां से जब हमारे किचन तक वो खाना आता है तो किस किस तरीके से गुजर कर आ रहा होता है। तो ये सारी चीजें काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। I hope you will enjoy this lecture. So let's get started. Hello students, welcome to science and fun 9th and 10th.
तो आज का चैप्टर है improvement in food resources. क्यों हम फूड रिसोर्सेज को इम्प्रूव करने के बारे में सोच रहे हैं? क्योंकि जो भी ट्रेडिशनल मेथड यूज करते आ रहे हैं हम लोग आज तक, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा फूड रिसोर्सेज में भी कमी आई है और एग्रीकल्चर लैंड भी एक्सप्लॉइट हुए हैं। तो इन सारी चीज़ों को टैकल करने के लिए हम बार-बार कुछ ना कुछ टेक्नोलॉजी यूज करते आते हैं ताकि हम फूड रिसोर्सेज को इम्प्रूव कर सकें। Everywhere there is a possibility of improvement, चाहे वो फूड रिसोर्सेज हो चाहे कोई भी पर्सपेक्टिव हो लाइफ का, हम कभी भी किसी भी चीज को इम्प्रूव कर सकते हैं। There is always a possibility. तो उन्हीं पॉसिबिलिटीज के बारे में हम लोग आज यहाँ पे फूड रिसोर्सेज के कॉन्टेक्स्ट में बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर आप फूड रिसोर्सेज पढ़ने जा रहे हो तो आपको ये चीज का आइडिया होना चाहिए कि क्रॉप्स क्या होते हैं, क्रॉप पैटर्न क्या होता है, हमारी कंट्री में क्रॉप पैटर्न किस तरह का है, और जो भी बेसिक चीज़ें हैं वो, अ, सब हम लोग इस लेक्चर में डिस्कस भी करेंगे और ये आपके माइंड में भी पहले से होनी चाहिए। So first of all now, uh, discuss about crop yield. अब देखो क्रॉप यील्ड क्या होता है। In India most of the population is dependent upon agriculture, that you know. ये वो वाला गाना है ना, ये देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, तो वो वाला गाना बिल्कुल इसी चैप्टर के लिए सूटेबल है। अब ये हीरे मोती क्या है? That are different types of crop that we use in a food. So crop yield को हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं? यील्ड का क्या मतलब होता है? पैदावार, ठीक है। यील्ड का मतलब है पैदावार। किसी भी चीज को हम किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं, अगर कोई भी प्रोडक्शन हो रही है, यील्ड हो रहा है, प्रोड्यूस हो रहा है, तो वो चीज हम और ज्यादा कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, ये सारी चीजें हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और क्या-क्या मेथड यूज किए जा सकते हैं, कौन-कौन से स्टेपल फूड है इंडिया के, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सो नाउ सी, यहाँ पे है in India there has been a 4 times increase in the production of food grains from 1952 to 2000 with only 25% increase in the cultivable land area. What does it mean? कि फ्रॉम 1952 से लेकर 2010 तक सिर्फ 25% इंक्रीज ही हुई है कल्टीवेबल लैंड एरिया में। What is cultivable land area? जहां पर हम कल्टीवेशन कर सकते हैं, वो लैंड एरिया जो सूटेबल होती है एग्रीकल्चर के लिए फॉर कल्टीवेशन। सो वैसे तो हमारे, अ, कंट्री का जो ज्योग्राफिक एनवायरनमेंट है, जो कंडीशंस है, वो पूरी तरह से सूटेबल है एग्रीकल्चर के लिए, but we people are constantly exploiting the land by polluting it and by different source of, uh, things. So उस चीज को भी हमें इम्प्रूव करना पड़ेगा। अब देखो, अगर आपको क्रॉप कहीं पर ग्रो करनी है तो सबसे पहले आपके दिमाग में आएगा कि एक सूटेबल लैंड होना चाहिए उसके लिए। अगर सूटेबल लैंड नहीं है तो हमें उसे सूटेबल बनाना पड़ेगा, because we have to grow some crops, we have to make a produce, make a production, make a yield. Okay, so अगर हम उस लैंड को सूटेबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे ज्यादा हाईएस्ट जो आपके दिमाग में जो भी पॉइंट आ रहा है वो क्या हो सकता है? वो हो सकता है availability of water, availability of minerals and nutrients in the soil. अगर ये दोनों चीजों की कमी है तो फिर we can not have a better yield. तो उस चीज के लिए हमें लैंड को उस तरह के, उस तरह से सूटेबल बनाना पड़ेगा। और इतने सालों में सिर्फ इस चीज में 25% ही इंक्रीज आया है। सो, तीन मेजर ग्रुप्स में हम इस इम्प्रूवमेंट, अ, को बांट सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं किसी भी क्रॉप यील्ड को? By crop variety improvement, by crop production improvement, by crop protection improvement. What does it mean? सबसे पहले देखो, मान लो एक कल्टीवेबल एरिया जो है वो तैयार हो चुका है, एक सूटेबल लैंड हमारे पास है। अब हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले जो भी क्रॉप्स को ग्रो करने की सोच रहे हैं, जो भी क्रॉप्स को सो करने की सोच रहे हैं, सबसे पहले हम ये दि-, दिमाग में रखेंगे कि उन क्रॉप्स की नीड क्या है, वो क्रॉप्स किस तरह के लैंड में, किस तरह की सूटेबिलिटी, अ, इन्वायरमेंट में ग्रो कर सकते हैं। सेम सूटेबिलिटी हम लोग उस लैंड को प्रोवाइड करेंगे। अब ये जो वर्ड आया ना कि किस तरह के क्रॉप किस तरह के इन्वायरमेंट को सूट करते हैं, तो दैट किस तरह के crop is a variety improvement. हम हमेशा ये चाहते हैं कि हमें, अच्छा आप ये बताओ, घर पे आपके खाना बनता है तो आप हमेशा ये चाहते हो ना कि कुछ अच्छा बने, या क्या रोज रोज ये दाल चावल और लौकी की सब्जी, टिंडे की सब्जी बन रही है, कुछ अच्छा बनाओ मम्मा, पनीर बनाओ, कुछ मतलब मज़ेदार सा स्पाइसी कुछ बनाओ। So we always think about improvement, चाहे वो हम खाना खा रहे हो, चाहे वो बना रहे हो, चाहे यहाँ पर क्रॉप हो रही हो। So always we think about improvement. तो इसी वजह से वैरायटी की भी इम्प्रूवमेंट होनी ज़रूरी है, तभी हमें ज़्यादा बेटर प्रोडक्शन मिल सकता है, ज़्यादा बेटर यील्ड मिल सकता है। Then we come to crop production improvement. अब जैसे सो कर लिया हमने, तो वहां से हमें कितने, कितना ज़्यादा अच्छा बेटर यील्ड प्रोड्यूस हो सकता है। अगर मान लो आपने बहुत बड़े लैंड में क्रॉप सो किया है, क्रॉप ग्रो कर रहे हो, अगर आपको वहां से ज़्यादा यील्ड ना मिले तो आपकी पूरी मेहनत बेकार, आपका इतना बड़ा लैंड जो है, जो फर्टाइल भी है, जो सारे सूटेबल इन्वायरमेंट को सपोर्ट कर रहा है, वो सब भी बेकार। So we always think about कि कुछ ना कुछ सुधार प्रोड्यूस में भी हो।
है ना, कुछ ना कुछ सुधार यील्ड में भी हो। Then we come to crop protection management. अब देखो, मान लो यील्ड अच्छा खासा आ गया तो उसे हम कहीं ना कहीं स्टोर करेंगे बिफोर सेलिंग इट आउट। तो जहाँ पर भी हम स्टोर करेंगे, अगर वहाँ पर किसी भी वजह से कीड़े लग गए या फिर बाढ़ आया हुआ था, पानी चला गया बहुत ज़्यादा गोडाउन्स में और सारा का सारा क्रॉप बेकार हो गया, तो क्या फ़ायदा हुआ इतनी सारी मेहनत करने का। So there should be a management technique to protect the crop as well. तो इन तीनों के बारे में बेसिकली हम लोग अभी आगे चल के बात करेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन से अलग-अलग क्रॉप्स को अलग-अलग टेक्निक से प्रोटेक्ट किया जाता है। So now let's get started. अब देखो क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट में हम क्या-क्या करते हैं। It is done by selecting good varieties of crop. सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो भी क्रॉप हम ग्रो करने वाले हैं उसकी वैरायटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। कोई भी बेकार वैरायटी की क्रॉप ग्रो नहीं करेगा क्योंकि उस पर बहुत सारे पैसे लगने हैं, उसमें फर्टिलाइजर्स लगने हैं, उसमें पानी लगना है, उसमें इतनी सारी मेहनत लगनी है। So why to waste all of it on bad variety. तो हम हमेशा एक अच्छी वैरायटी सेलेक्ट करके ही अपने लैंड में उस क्रॉप को ग्रो करते हैं। This is done by hybridization. Now the term has come, hybridization. What does it mean? Hybridization क्या है? ये क्रॉसिंग है between genetically dissimilar plants to obtain crops having useful characteristics like disease resistance, good quality and high yield. मान लो दो अलग-अलग टाइप का क्रॉप है, दो अलग-अलग टाइप के प्लांट्स हैं, ठीक है, जेनेटिकली डिसिमिलर है। What does genetically dissimilar means कि उनके अंदर, उनकी बॉडी के अंदर अलग-अलग तरह के जीन्स प्रेजेंट है। Every gene has its own function, ये आपको पता ही होगा। तो हर एक जीन का अगर एक फंक्शन होता है तो क्यों ना हम ऐसा दिमाग लगाए कि जो जो हमें बेटर, अ, रिजल्ट चाहिए एक क्रॉप के अंदर, उन सारे रिजल्ट्स वाले जीन को इकट्ठा मिक्स कर दिया एंड then उससे एक बेटर क्रॉप की प्रोडक्शन कराई जाए। तो हाइब्रिडाइजेशन एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें हम जीन्स को मॉडिफाई कर देते हैं। जीन्स को कैसे मॉडिफाई कर देते हैं? दो अलग-अलग वैरायटी को क्रॉस करवा देते हैं और उससे जो थर्ड वैरायटी, जो ऑफस्प्रिंग उसका बनता है, उसके अंदर दोनों पेरेंट के जीन्स प्रेजेंट होंगे। अब ये चीज ध्यान में रखने वाली बात है कि जो भी हम दो अलग-अलग वैरायटी को क्रॉस करवा रहे हैं, उनके अंदर जो जीन्स प्रेजेंट है वो ऐसी जीन्स हो जैसी हमें चाहिए। जैसे कि Disease resistance, good quality और हाई यील्ड। मान लो एक क्रॉप है जो बहुत ज़्यादा यील्ड देता है, जो बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन देता है, दूसरी तरफ एक और क्रॉप है जो डिसीज फ्री है, मतलब कि उसमें कीड़े वगैरह नहीं लगते, पेस्ट नहीं लगते। तो ये हम दोनों, ये जो दोनों वैरायटी है ना, दोनों जीन्स है, ये दोनों हमारे काम किए। क्या हो अगर दोनों ही जीन्स को एक मिलाकर क्रॉस करवाकर एक ऑफस्प्रिंग बनाया जाए जिसके अंदर इन दोनों की क्वालिटीज हो, तो हमारी पैदावार भी बढ़ रही है और डिजीज भी नहीं लग रहा है। So there is a improvement in the crop production, there is a improvement in crop field. तो that is what we are going to learn here. तो यहाँ पर इस हाइब्रिडाइजेशन की टेक्निक से हम यही करते हैं कि जितनी भी बेटर वेराइटीज है उनको आपस में क्रॉस करवा देते हैं और उसका जो यील्ड होता है वो हमें सारे के सारे सूटेबल एनवायरनमेंट को चेक करके मिलता है। फिर हाइब्रिडाइजेशन किस किस तरह के हो सकते हैं? इट मे बी इंटरवेराइटल, यानी कि दो वेराइटी, दो अलग अलग वेराइटीज के हो सकते हैं, डिफरेंट वेराइटीज के, इंटरस्पेसिफिक दो अलग अलग स्पीशीज के हो सकते हैं। Maybe it can be tomato, it can be potato, so it can be pomato in the offspring uh, generation, different species of the same genus और intergeneric between different genera, यानी कि जीन्स ही अलग हो जाए, ऐसे भी हो सकते हैं। अलग अलग जीन्स के भी प्लांट को हम हाइब्रिडाइज कर सकते हैं, अलग अलग स्पीशीज के भी प्लांट को हम हाइब्रिडाइज कर सकते हैं, अलग अलग वेराइटी को भी हम हाइब्रिडाइज कर सकते हैं। Another way of improving crop varieties by introducing a gene to obtain the desired characteristic. Introducing a gene, एक अलग से एक फॉरेन जीन को ही हमने इंट्रोड्यूस कर दिया उस क्रॉप में, और वो जीन क्या कर रहा होगा, या तो वो डिसीज फ्री होगा, या तो उस जीन की वजह से कोई पेस्ट जो है वो ना लगे उस क्रॉप में, और उसकी वजह से क्या होगा, ऑफ कोर्स हमें अच्छी बेटर यील्ड मिलेगी। अगर मान लो पेस्ट लग जाते हैं क्रॉप में, सो क्या हो सकता है उस चीज़ को, पूरी की पूरी फसल खराब हो जाएगी, पूरा क्रॉप जो है वो बेकार हो जाएगा, इतने दिनों की मेहनत भी बेकार हो जाएगी। अगर प्रोडक्शन कम है, हाई यील्ड नहीं दे रहा है वो क्रॉप, तो भी मेहनत बेकार हो जाएगी। हमने इतना सारा पैसा लगाया, इतनी मेहनत लगाई, इतना फर्टिलाइजर सब कुछ लगाया, और उसके बाद भी पैदावार थोड़ी सी ही हो रही है, तो that means कि प्रॉफिट भी थोड़ा सा हो रहा है, सप्लाई कम हो रहा है, डिमांड ज़्यादा हो रहा है, ओके, तो उससे, उसके वजह से महँगाई ऑफ कोर्स बढ़ेगी। तो सब कुछ लिंक्ड है, सारी चीज़ें आपस में कनेक्टेड होती है। तो एक चीज़ अगर हमने खराब कर दी ना, तो उसकी वजह से पूरे के पूरे इस बिजनेस में, इस इकोसिस्टम में, इस रिसोर्सेज में अफेक्ट पड़ेगा। सो तो ये तो अनदर वे हो गया कि हमने एक फॉरेन जीन को इंट्रोड्यूस करवा दिया। This process is called genetically modified crops. अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि हमें मॉडिफाई करने को मिलता है। हम इस चीज़ से क्या करते हैं, जीन्स को हम मॉडिफाई कर देते हैं क्रॉप के अंदर, तो वो क्रॉप जो है वो एक नॉर्मल से जो क्रॉप्स होते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोडक्शन देता है, काफ़ी अच्छा यील्ड देता है। क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट में अब हम जानेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हमें चाहिए होती हैं। Crop variety improvement is done for the following. क्या-क्या चीज़ें हमें चाहिए होती है? सबसे पहले तो हायर यील्ड। भाई इतना सारा मेहनत, पैसा, पानी, फर्टिलाइजर सब कुछ लगा रहे हैं, तो हमारे अंदर भी तो ये थोड़ी सी एक्सपेक्टेशन होगी कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन मिले, ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड मिले। So higher yield is the first and foremost priority of any kind of growing crops. To increase productivity of crop per acre. Biotic and abiotic resistance भी होना चाहिए उस क्रॉप में। To increase resistance of crops to biotic factors like insect, diseases etcetera. Biotic यानी कि लिविंग फैक्टर्स। लिविंग फैक्टर्स जितने भी होंगे वो क्या होंगे, या तो कीड़े लग जा रहे हैं, पेस्ट लग जा रहे हैं, कुछ भी हो जा रहा है, कोई बीमारी हो गई, वायरस का अटैक हो गया, कुछ भी हो गया, तो इन सारी चीज़ों से वो रेजिस्टेंट होना चाहिए वो crop. That, that will be the second most priority. And abiotic factors like drought, salinity, heat, cold etcetera. Harsh environmental conditions को भी ये क्रॉप जो है वो सह ले, वो उस, उसको भी पार कर जाए और एक अच्छी यील्ड दे दे। ये चीज अगर हो गई तो फिर भाई क्या ही चाहिए, है ना। Change in maturity duration to reduce the duration between sowing and harvesting so that farmers can grow multiple crops during the year. अब आपको पता होगा कि दो तरह के क्रॉप्स ग्रो किए जाते हैं एक साल के अंदर, that is kharif crops and rabi crops. Kharif crop जो है वो लगभग जून और जुलाई में सो किए जाते हैं और हार्वेस्ट होते हैं सितंबर अक्टूबर के टाइम पे। वहीं राबी क्रॉप्स जो होते हैं वो लगभग नवंबर के टाइम पे सो किए जाते हैं और मार्च अप्रैल में वो सॉरी हाँ मार्च अप्रैल में वो कट हो जाते हैं सारे क्रॉप्स। तो आप देख सकते हो एक पैटर्न कि साल में दो तरह के क्रॉप्स को हम ग्रो करवा सकते हैं। तो अगर ऐसा हो कि हार्वेस्टिंग पीरियड ही रिड्यूस हो जाए, सिक्स मंथ्स की जगह अगर थ्री मंथ्स भी हो जाए या फिर फोर मंथ्स हो जाए, तो आप साल में दो से ज्यादा तरह के क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हो, तीन तरह के क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हो जो कि इंटरमीडिएट हो, उन दोनों के बीच के हो, और भी मल्टीपल क्रॉप्स हो सकते हैं जिसका भी हार्वेस्टिंग पीरियड शॉर्ट होगा। तो इससे क्या होगा, इससे फिर यील्ड बढ़ेगी, इससे बिजनेस और ज़्यादा बढ़ेगा, इससे प्रॉफिट बहुत ज़्यादा होगा, अर्निंग बहुत ज़्यादा होगी। तो ultimately This will contribute to a better sustainable living. अब क्या होना चाहिए? Wider adaptability to grow crops in different climatic conditions. अब ये होता है कि कुछ क्रॉप्स ऐसे होते हैं जो इंडिया में सिर्फ नॉर्थर्न रीजन्स में ही हम ग्रो कर सकते हैं, सदर्न में नहीं कर सकते। कुछ हम वेस्टर्न रीजन्स में ही ग्रो कर सकते हैं, ईस्टर्न रीजन्स में नहीं कर सकते, एंड वाइस वर्सा। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि इंडिया का या फिर किसी भी जगह का क्लाइमेटिक कंडीशन हर जगह एक जैसा नहीं हो सकता, because of the geographical situations, because of the globe. So हमें ऐसा क्रॉप मॉडिफाई करना चाहिए ना कि वो क्रॉप हर एक क्लाइमेटिक कंडीशंस को सह सके, हर एक क्लाइमेटिक कंडीशन में भी थ्राइव कर सके, ग्रो कर सके, ताकि उस क्रॉप को हम एक लार्ज स्केल स्केल एरिया पर ग्रो करवा सके और उससे और ज़्यादा प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो। सो अल्टीमेटली सब घूम फिराकर बात प्रोडक्टिविटी पे ही आती है कि जितना ज़्यादा प्रोडक्टिविटी होगा उतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होगा फूड रिसोर्सेज में। अब देखो महंगा, सबसे पहले ये सोचो कि महंगाई होती क्यों है। कोई भी खाने पीने की चीज़ जैसे दाल हो गया, चावल हो गया, आटा हो गया, मेज मक्के हो गए, ये सब दिन बर दिन महंगे क्यों होते जा रहे हैं? क्योंकि इनकी डिमांड बढ़ती जा रही है लेकिन सप्लाई कम है। उस उस कंपैरिजन में सप्लाई कम है क्योंकि इनको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। अगर इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाएगी तो एक कंफाइंड रीजन में ही ये ग्रो कर पाएंगे और इतनी सारी चीज़ें अगर उनको नहीं मिलती है उन क्रॉप्स को तो फिर उसकी प्रोडक्टिविटी कम होगी ही होगी, इसकी वजह से सप्लाई कम होगा ही होगा। तो आप सोचो कि अगर आपको ये चैप्टर बोरिंग लग रहा है, मैं बार बार ये चीज़ मेंशन कर रही हूँ क्योंकि मुझे पता है, क्योंकि मुझे भी बोरिंग लगता है यार, क्या करोगे। सो उस चीज़ को थोड़ा हम इंटरेस्टिंग इस ऐसे बना सकते हैं ना। आपके घर पे आपने सुना होगा अपने मम्मी पापा से कि यार दाल बहुत महंगी होती जा रही है, ये राशन इतना महंगा होता जा रहा है। तो आप अपने पेरेंट्स को ये चीज़ पूछ सकते हो कि आप बताओ मम्मी, आप बताओ पापा कि क्यों ये सारी चीज़ें महंगी होती जा रही है। तो they will say कि महंगाई इसलिए बढ़ रही है क्योंकि सप्लाई सप्लाई कम है और डिमांड ज़्यादा है। आप उनको बैकग्राउंड की पूरी स्टोरी समझा सकते हो और इस तरह से आप एक इंटरैक्टिव वे में लर्न कर सकते हो, सीख सकते हो। आप अपने दोस्तों से इस, इस चीज़ के बारे में बात कर सकते हो और ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है अगर आप इसको सच में उस तरीके से सोचना शुरू करो तो। चलो मैं अब इसको ज़्यादा बोरिंग नहीं बनाऊंगी। अब देखो अगला क्या है, desirable agronomic characters. Characters like tallness and more branching are useful for fodder crops and dwarfness is desirable for cereal crops.
सीरियल क्रॉप्स का क्या मतलब हो गया? सीरियल्स आपको पता है, आटा है, चावल है, all these constitute cereals. So cereal crops को ड्वार्फनेस की जरूरत होती है और फॉडर प्लांट्स को, फॉडर क्रॉप्स को टॉलनेस की जरूरत होती है। तो इस चीज के लिए भी ये डिजायरेबल होते हैं। अगर ये चीज भी फुलफिल हो जाए, ये कैरेक्टर्स भी फुलफिल हो जाए, तो फिर क्या ही बात है, है ना। तो ये हो गया क्रॉप वैरायटी की इम्प्रूवमेंट के बारे में। अब आगे आते हैं क्रॉप प्रोडक्शन के इम्प्रूवमेंट के बारे में। क्रॉप के प्रोडक्शन को हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं? अब मान लो वैरायटी हमें अच्छी मिल गई, अब हमें इसे प्रोड्यूस भी तो अच्छे तरीके से करना पड़ेगा। अच्छी वैरायटी का क्या करोगे जब उसका प्रोडक्शन ही हमें अच्छी तरीके से नहीं मिलेगा, हमें डिजायरेबल नहीं मिलेगा? तो उसके लिए हमें तीन चीजें करनी होती है। हमें उसके न्यूट्रिएंट्स का ख्याल रखना पड़ता है, हमें उसकी इरिगेशन का ख्याल रखना पड़ता है और उसका क्रॉपिंग मैनेजमेंट करना पड़ता है। सिंपल है, जल्दी जल्दी से इसको देख लेते हैं। न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट का क्या मतलब है? आप, आपको पता होगा कि, अ, अ, हर एक क्रॉप को न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है। मोस्टली कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है? एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस और potassium. These are the three major kind of nutrients that is useful for growing crops. अब plants get nutrients from air, water और सॉइल। प्लांट को कहाँ कहाँ से न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं? एयर से मिल रहा है, वाटर से मिल रहा है, सॉइल से मिल रहा है। अब इसमें 16 न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो रिक्वायर्ड होते हैं प्लांट को ताकि उनकी प्रॉपर ग्रोथ हो सके। अब उन 16 में जो मेजर 3 होते हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब एयर सप्लाई करता है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि हमें पता है कि एयर में ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होता है। वाटर जो है वो हाइड्रोजन को सप्लाई करता है, hydrogen is also necessary for plant growth और वो हमें वाटर से मिल जाता है। बाकी के जो 13 न्यूट्रिएंट्स बचते हैं वो हमें सॉइल से मिल जाते हैं, कि क्योंकि सॉइल में बहुत बहुत सारे मिनरल्स, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं। तो वो वैसे वाले जो सॉइल होते हैं ना उनको फर्टाइल सॉइल बोला जाता है, और जहाँ पर उस तरह के सॉइल प्रेजेंट नहीं होते तो वहाँ पे हमें फर्टिलाइजर्स ऐड किए जा, अ, की जाती है ताकि वो जो सॉइल है वो फर्टाइल हो सके। फर्टाइल हो सके का क्या मत-, मतलब है? ताकि ये सारे न्यूट्रिएंट्स उसमें प्रेजेंट हो, ताकि ग्रो-, अ, क्रॉप्स जो है वो अच्छे तरीके से ग्रो कर सके। Among the 16 nutrients required by plants, 6 are required by required in large quantities and are known as micro macronutrients. Macronutrients कौन-कौन से होते हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, जो यहाँ पर मैंने बोला कि 3 major kind of nutrients that are required by plant. Calcium, magnesium और सल्फर भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? जो बहुत ही ज्यादा स्मॉल क्वांटिटीज में ही चाहिए होते हैं प्लांट को ताकि वो ग्रो कर सके। ज्यादा की जरूरत नहीं है, ज्यादा की जरूरत यानी कि मैक्रोन्यूट्रिएंट्स इतने ही काफी है। <coughs> Soil can be enriched by supplying nutrients in the form of manures and fertilizers. अभी मैंने क्या बताया कि सॉइल को फर्टिलाइजर्स और मैन्योर्स की ज़रूरत पड़ती है ताकि सॉइल के अंदर वो सारे न्यूट्रिएंट्स आ सके जो न्यूट्रिएंट्स नहीं प्रेजेंट है सॉइल में नेचुरली। तो हम क्या करते हैं, आर्टिफिशियली वो सारे न्यूट्रिएंट्स को सॉइल को देते हैं ताकि वो क्रॉप को ग्रो करने में हेल्प कर सके। तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन-कौन से होते हैं? Iron, magnesium, boron, zinc, copper, molybdenum और क्लोरीन। ये सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं। दैट मीन्स कि ये बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में चाहिए होते हैं प्लांट्स को ताकि वो ग्रो कर सके, इससे ज्यादा उनको रिक्वायर्ड नहीं है। Now the second thing about, uh, better crop production is irrigation. अब देखो, क्रॉप को ग्रो कर रहे हो, उसके लिए लैंड सूटेबल है, आपके पास अच्छी वैरायटी का क्रॉप है, आपके पास अच्छा सॉइल भी है, फर्टाइल सॉइल भी है, बट अगर इरिगेशन फैसिलिटी नहीं होगी तो how any kind of crop can be grown, है ना? It is not possible. Irrigation बहुत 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 ज्यादा जरूरी हो जाता है। Irrigation means what? Supply of water to the crops is called irrigation. Water is necessary for the proper growth of plants. अभी इसके पहले भी हमने पढ़ा कि वाटर से प्लांट को हाइड्रोजन मिलता है, that is very important for the plant growth and helps to increase the crop yield. देखो अल्टीमेटली सारी बात ना घूम फिर कर यील्ड पे ही आती है, प्रोडक्शन पर ही आती है। तो उसको, उसको, अ, ग्रो करने के लिए जो जितने भी फैक्टर, अ, फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होंगे वो सारे फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वही हम लोग इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा पढ़ेंगे। So different kinds of irrigation system are used to supply water to agriculture land. अब कौन-कौन से सिस्टम से हम वाटर की सप्लाई कर सकते हैं लैंड में ताकि उसका क्रॉप का यील्ड बढ़ सके, वो सारे ये सारे टेक्निक्स हैं। वेल्स के थ्रू भी, वेल में पानी स्टोर रहता है, एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना, बस मैनुअली ये काम रह जाता है। तो डग करो वेल को एंड ट्यूबवेल्स के थ्रू हम पानी को क्या कर सकते हैं, कलेक्ट कर, करके लैंड तक पहुंचा सकते हैं। तो ये थोड़ा सा ज्यादा, अ, हेक्टिक प्रोसेस हो जाता है। दूसरा प्रोसेस क्या है, canals. In this system canal receive water from reservoirs और rivers and distribute to the field. Canal को हिंदी में कहते हैं नाले। आपने देखा होगा गांव वगैरह में, अगर आप गांव से बिलोंग करते होगे या फिर कभी भी गांव गए होगे तो जो नदियां होती हैं उनसे छोटे-छोटे नाले निकल रहे होते हैं और वो सारे नाले कहाँ हो, से होकर गुजर रहे होते हैं, एग्रीकल्चर लैंड से होकर गुजर रहे होते हैं, ताकि जितने भी क्रॉप्स हैं उनको इजीली और फीजिबल तरीके से वाटर की सप्लाई मिल सके।
रिवर लिफ्ट सिस्टम, अब ये कौन सा सिस्टम है? इस सिस्टम में वाटर को रिवर से लिफ्ट किया जाता है ताकि हम फील्ड को इरिगेट कर सके, और वो सारे रिवर्स को फील्ड के क्लोज, मतलब फील्ड को रिवर के क्लोज रखा जाता है। रिवर को तो क्लोज रख नहीं सकते, वो तो पॉसिबल है नहीं, तो फील्ड को रिवर के क्लोज रखा जाता है ताकि उसमें से वाटर को लिफ्ट कर सक, कर सके और क्रॉप को पहुंचा सके। Tanks are also used as small storage reservoirs which supply water to fields. आपने देखा भी होगा बड़े-बड़े पानी की टंकियां लगी होती है, तो वो भी काम आती हैं ताकि एग्रीकल्चर फील्ड में आसानी से पानी पहुंचाया जा सके और क्रॉप को ग्रो करवाया सके। Check dams, these are used to stop rainwater from flowing away and helps to increase groundwater levels and reduce soil erosion. कभी-कभी बहुत ज़्यादा, अ, बारिश होती है, बाढ़ आ जाते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, जितना भी क्रॉप है वो सारा बह जाता है। तो चेक डैम्स लगाए जाते हैं, एक प्रॉपर प्लेस में डैम बना दिया जाता है ताकि जितना भी पानी है वो एक जगह पे इकट्ठा होता रहे और वो जब धीरे-धीरे, अ, रिसते हुए, अ, लैंड के नीचे जाएगा तो कहीं ना कहीं वो क्या करेगा, ग्राउंड वाटर के लेवल को बढ़ा देगा, और ग्राउंड वाटर लेवल बढ़ना तो बहुत अच्छी बात होती है। सॉइल इरोशन इससे थोड़ा सा रिड्यूस हो सकता है। वैसे तो अगर बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल हो रहा है तो सॉइल इरोशन होता ही होता है, पर अगर चेक डैम्स बन जाते हैं तो वो एक पर्टिकुलर प्लेस तक ही कन्फाइंड रह जाते हैं सारे सॉइल्स और उसके न्यूट्रिएंट्स भी। तो क्या हो जाता है कि एक तरह से स्टोरेज हो रहा है सॉइल का भी, न्यूट्रिएंट्स का भी और वाटर का भी। तो that is a very good thing about crop production. अब आ जाते हैं हम लोग क्रॉप पैटर्न्स पे कि कैसे इसको मैनेज किया जा सकता है। Different ways of growing crops are used for maximum benefit. अब इसमें क्या-क्या अलग-अलग तरीके हैं जिसमें हम मैक्सिमम बेनिफिट पा सकते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं हम मिक्स्ड क्रॉपिंग पे। मिक्स्ड क्रॉपिंग का मतलब कि दो अलग-अलग तरह के क्रॉप्स को कंबाइन करके उसके कॉम्बिनेशन में हम उसे ग्रो करते हैं ताकि इन केस अगर पेस्ट लग भी गए तो किसी एक क्रॉप पे पेस्ट लगेंगे, दूसरा वाला तो बच जाएगा और उससे तो हमें यील्ड मिल जाएगी। अगर मान लो एक ही तरह का क्रॉप लगाया है आपने तो उससे क्या हुआ, किसी भी वजह से अगर एक वही एक तरह की क्रॉप पे को नुकसान होता है तो पूरा का पूरा फसल जो है वो बर्बाद हो गया। लेकिन अगर दो तरह के क्रॉप्स आपने लगाए हैं तो किसी भी वजह से अगर एक ही क्रॉप को नुकसान हुआ तो दूसरा तो बच जाएगा, कुछ तो यील्ड मिलेगी, कुछ ना मिलने से तो अच्छा है कि कुछ तो मिले, है ना। तो इस तरह के कॉम्बिनेशंस, अ, में लगाने के लिए उसे कहते हैं mixed cropping. Wheat plus gram, wheat plus mustard, groundnut plus sunflower, ये सारे क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं रिस्क को कि इवन एक क्रॉप अगर फेल भी हो गया, किसी भी वजह से वो ग्रो ही नहीं कर पाया, उसको इन्वायरमेंटल कंडीशंस नहीं मिले सूटेबल और वो ग्रो नहीं कर पाया, मे बी दूसरे वाले को मिल जाए और उससे रिस्क बहुत कम हो जाता है क्रॉप फेलियर का।
इंटरक्रॉपिंग, ये क्या होता है कि एक के बाद एक जो है साइमल्टेनियसली हम क्रॉप को ग्रो करते रहते हैं। It's growing two or more crop simultaneously in the same field in the alternate rows. अलग-अलग रोज में हम क्या करते हैं, दो या उससे ज्यादा क्रॉप्स को ग्रो करवा रहे होते हैं। For example maize plus soybean, millet plus cowpea etcetera. Crops with different nutrient uh, requirements are selected. This helps in better use of nutrients and prevents spreading of diseases to all plants of the same crop. Intercropping भी थोड़ा थोड़ा मिक्स्ड क्रॉपिंग की तरह है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि यहाँ पर हम एक ही, अ, पूरे के पूरे लैंड में दो क्रॉप्स को ग्रो कर रहे हैं। यहाँ पर क्या होता है, हमने अलग-अलग रोज में डिवाइड कर दिए। एक रो में क्या बन रहा है, एक रो में कौन सा क्रॉप ग्रो कर रहा है, मान लो मेज और सोयाबीन ग्रो कर रहा है। दूसरे रो में कौन सा कर रहा है, मिलेट और काउपी ग्रो कर रहा है। तो इस तरीके से क्या होता है कि जितने भी न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट है ना सॉइल में, तो जो न्यूट्रिएंट किसी भी एक पर्टिकुलर क्रॉप को रिक्वायर्ड है वो उसको मिल रही है। अगर रिक्वायर्ड नहीं है तो अगर हम एक ही तरह के क्रॉप ग्रो कर रहे होते तो जो न्यूट्रिएंट्स उसको रिक्वायर्ड नहीं थे वो तो वेस्ट चला जाता। तो क्या फायदा वेस्ट करने का, ढेर सारे क्रॉप्स को ग्रो कर लो साइमल्टेनियसली रोज में, और उसके बाद जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो सारे यूज्ड अप हो जाएँगे। क्रॉप रोटेशन का क्या मतलब होता है, अलग-अलग, अ, क्रॉप्स को ग्रो करते हैं हम सेम फील्ड में इन सक्सेशन। सक्सेशन यानी कि एक के बाद एक के बाद एक, ठीक है। Growing leguminous crops after growing cereal crops help to increase soil fertility. If crop rotation is done properly, 2 or 3 crops can be grown in a year profitably. क्या मतलब हुआ इसका कि एक बार अगर सीरियल क्रॉप्स को हमने ग्रो किया, अगर उसके तुरंत बाद अगर हम लेग्यूमिनस प्लांट के, अ, क्रॉप्स को ग्रो करते हैं तो इससे क्या होता है, सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है। और अगर इसे प्रॉपर तरीके से किया जाए तो हम साल में 3 तरह के क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हैं और उससे ज़्यादा प्रॉफिट हमें मिल सकता है। अब आ जाते हैं हम क्रॉप प्रोटेक्शन के इम्प्रूवमेंट पे। अब देखो, मान लो हमने अच्छी वैरायटी चूज कर ली, <coughs> अच्छी वैरायटी चूज कर ली, हमने वाटर की अवेलेबिलिटी भी चेक कर ली, उसके बाद हमने सॉइल की फर्टिलिटी भी चेक कर ली, प्रोडक्शन भी अच्छा सा हो गया, बढ़िया यील्ड हमें मिल गया। अब क्या होगा, अब एक ही बार में तो सारे के सारे, अ, जो प्रोडक्शन है वो तो बिकेगा नहीं, हमें उसको स्टोर करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि हम रिटेलर्स के पास जा सके। तो प्रोटेक्शन क-, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इतना सब कुछ करने के बाद भी अगर किसी भी वजह से उस प्रोडक्शन में, उस यील्ड में थोड़ी सी भी कमी आ गई, अफेक्ट हुआ वो किसी भी वजह से, तो पूरा का पूरा फसल जो है वो बर्बाद हो गया। Crops in the field are damaged by weeds, insect, pests and diseases.
क्या क्या वर्ड्स है? वीड्स, इंसेक्ट पेस्ट्स और डिसीजेस। डिसीजेस अलग-अलग, अ, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से भी हो सकता है। वीड्स क्या है? वो अनवांटेड प्लांट्स हैं जो ग्रो कर जाते हैं फील्ड में और वो फालतू में, बेकार में ही क्रॉप्स की जगह ले लेते हैं। सॉइल भी यूज हो रहा है, उसमें पानी भी यूज हो रहा है, तो एक तरह से रिसोर्सेज बेकार हो रहे हैं ना। तो, अ, आप देखते भी होंगे, अ, कभी अगर एग्रीकल्चर लैंड में गए होंगे तो, तो फार्मर्स क्या करते हैं, जो बेकार बेकार प्लांट्स उग गए होते हैं ना, अनवांटेड प्लांट्स, वीड्स, उनको निकाल निकाल कर फेंक रहे होते हैं। वो कॉन्स्टेंटली उनका काम ये होता रहता है, क्योंकि अगर वो ग्रो करते रह जाएँगे तो क्रॉप जितना ग्रो कर रहा है उतना वो भी ग्रो करने लग जाएगा, सारे के सारे रिसोर्सेज वो यूज अप करने लग जाएगा, जिससे हमें कोई भी प्रॉफिट नहीं है। So what is the point, right? So example are Xanthium, Parthenium, Cyperinus, Rhodontus etcetera. So examples are Xanthium, Parthenium, Cyprinus, Rhodontus, etc. They compete with the crop for food, space and sunlight and use nutrients and reduce crop yield. Insect pests cause damage to the root, stem and leaves, suck cell sap and bore into stems and fruits. यहाँ पे देखो वीड्स क्या कर रहे हैं, वो compete कर रहे हैं फूड क्रॉप्स के साथ। कंपीट किस मामले में? रिसोर्सेज के मामले में, सॉइल की फर्टिलिटी, वाटर अवेलेबिलिटी, सारी चीजें वो कंपीट कर रहे हैं उसके साथ। और जहाँ पे कंपटीशन बढ़ जाता है वहाँ पर कहीं ना कहीं प्रोडक्शन की कमी आ जाती है। ये तो आपको भी पता है, क्लास में आपका कंपटीशन जिससे भी है, अगर वो इतनी देर पढ़ रहा है मैं भी उतनी देर पढ़ूँगा, वो इतनी देर खेल रहा है मैं भी इतनी देर खेलूँ, खेलूँगा। दूसरे वाले बच्चे को समझ में आ गया है कि आप उससे कम्पीट कर रहे हो तो वो आपको दिखाने के लिए पढ़ेगा ही नहीं, वो सिर्फ खेल रहा है, मस्ती कर रहा है, और आप भी उसको देख देख कर सिर्फ खेल रहे हो, मस्ती कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपके प्रोडक्शन में भी, आपके, अ, रिजल्ट में भी उस चीज़ में अफेक्ट हुआ। उसी तरह से यहाँ पर है कि जिस तरह से कम्पीट करते हैं वीड्स क्रॉप के साथ, तो वहाँ पे प्रोडक्शन में कमी आ जाती है। इंसेक्ट पेस्ट बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं क्रॉप्स के लिए, वो क्रॉप का स्टेम, उसकी रूट्स, उसके लीव्स को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर देते हैं, उस पर उसको डैमेज कर सकते हैं, सेल सैप को सक कर लेते हैं। सेल सैप में बहुत ही, अ, वाइटल मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि एक क्रॉप को एक प्रॉपर, अ, लाइफ देने के लिए हेल्पफुल होते हैं। And bore into stems and fruits, they can reduce crop yield. सीधी सी बात, सीधी बात, नो बकवास, they can reduce crop yield. एक बार उसकी प्रोडक्शन में कमी आ जाएगी तो फिर सारी की सारी मेहनत बर्बाद। Diseases in plants are caused by pathogens like virus, bacteria और fungi. Higher studies में आप पढ़ोगे कि इन वायरसेस से कौन-कौन से डिजीजेस होते हैं, फंजाई से कौन-कौन से डिजीजेस होते हैं और बैक्टीरिया से कौन-कौन से डिजीजेस होते हैं।
So it reduces crop yield. Weeds, insect pest और डिजीजेस, ये सारे कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं? अब आ गए हम लोग मैनेजमेंट के टेक्निक पे। It can be controlled using chemicals like weedicides, insecticides and fungicides etcetera. तो जितने भी हम लोग इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं, आपने देखा होगा फार्मर्स को कि वो स्प्रे में कुछ लेकर, कुछ केमिकल्स लेकर उसका छिड़काव करते हैं। वो पेस्टिसाइड्स होते हैं, वो इंसेक्टिसाइड्स हो सकते हैं, वीडीसाइड्स हो सकते हैं। उनमें ऐसे केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं जो इस तरह के पेस्ट वाल, पेस्ट को, इस तरह के इंसेक्ट्स को, वीड्स को ग्रो करने के लिए रोकते हैं। ग्रो करने के लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं होते ये chemicals. They are sprayed on crop plants or used for treating seeds and soil. Since these chemicals are poisonous, excessive use of these chemicals can cause environmental pollution. अब इससे pollution भी हो रहा है। अब आपको पता ही है कि कोई भी केमिकल अगर किसी दूसरे लिविंग बीइंग के लिए हार्मफुल है तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो क्रॉप के लिए भी होगी ना, तो वही चीज़ है। अब आ जाते हैं हम लोग मैन्योर्स पे, और इसके बाद हम लोग देखेंगे फर्टिलाइजर्स क्या होता है। मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर्स ये एक आ, ऐसी चीज़ है जो हमारी सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ने के लिए हेल्प करता है। अब मैन्योर कैसे प्रिपेयर होता है? It is prepared by the decomposition of plant and animal waste. Manures कैसे बनते हैं? प्लांट का वेस्ट, एनिमल का वेस्ट, दोनों को मिक्स कर दो, थोड़ा सा इसको मॉइस्चर प्रोवाइड कर दो, वाटर प्रोवाइड कर दो और थोड़ी देर के लिए इसको डिकम्पोज होने के लिए रख दो, तो मैन्योर्स तैयार हो जाते हैं। उसके अंदर बहुत ज़्यादा फर्टिलिटी होती है, फर्टिला-, फर्टाइल कैपेसिटी होती है। उसे अगर सॉइल के साथ मिक्स, मिक्स कर दिया तो क्रॉप में बहुत अच्छी यील्ड हम देख सकते हैं। तो यही होता है कि it helps in the, uh, reduce the use of fertilizers. अब क्योंकि फर्टिलाइजर्स में केमिकल्स यूज हो रहे हैं तो मैन्योर्स हमेशा एक बेटर ऑप्शन होता है क्योंकि इसमें नेचुरल चीजें इन्वॉल्व होती है। अलग दो sorry two main types of manures are present, they are compost and green manure. Compost क्या होता है? It is prepared by the decomposition of plant और एनिमल के वेस्ट से ये बन रहा होता है, जो कि हम एक कंपोस्ट पिट में रखकर उसको डिकम्पोज करने के लिए छोड़ देते हैं। और इसमें अर्थवॉर्म जो है वो यूज किए जाते हैं ताकि हम उसको प्रिपेयर कर सके, और इसे हम वर्मी कंपोस्ट भी कहते हैं। इसमें बहुत सारे ऑर्गेनिक मैटर और न्यूट्रिएंट्स भर भर कर होते हैं जो कि सॉइल के लिए, जो प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। ग्रीन मैन्योर क्या होता है? Before sowing seeds in the field, some green plants like sun hemp, guar etcetera are mixed in the soil by ploughing. These plants turn into green manure which makes the soil rich in nitrogen and phosphorus.
फर्टिलाइजर्स क्या है, मैंने अभी आपको बताया कि ये केमिकल्स होते हैं जो यूज किए जाते हैं कमर्शियल लेवल पे ताकि हम, अ, सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा सके, यानी एक तरह से आर्टिफिशियली हम उसको सॉइल को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर रहे होते हैं। They supply nitrogen, phosphorus and potassium and help to increase crop yield. Fertilizers ca-, uh, should be used only if required amounts, यानी कि ज़्यादा फर्टिलाइजर देंगे, देंगे तो केमिकल जो है वो सारे क्रॉप्स में भी लग जाएँगे और वो सारे केमिकल्स अच्छे भी नहीं होते। इसीलिए हम कहते हैं ना कि फ्रूट्स को, वेजिटेबल्स को बहुत अच्छे तरीके से धुलकर उसको खाना चाहिए, क्योंकि उसमें इतने सारे केमिकल्स यूज हो चुके हैं, फर्टिलाइजर्स यूज हो, यूज हो चुके हैं जो हमारी बॉडी के लिए काफ़ी हार्मफुल है। Excessive use of fertilizers can reduce soil fertility and also cause water pollution. अब अगर बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर हम यूज़ करते हैं तो मान लो बारिश हो गई, वो सारे केमिकल्स धुल गए और पानी के साथ वो बह गए। अब वो पानी अल्टीमेटली रिवर में जाकर फ्लो करेगी। रिवर में इतने सारे मना-, मराइन ऑर्गेनिजम्स रह रहे होते हैं, वो सारे केमिकल्स उनको बहुत ज़्यादा हार्म करते हैं। उसके साथ साथ ये जिस रास्ते से भी ये पानी होकर गुजर रहे होंगे वहाँ की सॉइल को भी पोल्यूट कर रहे होंगे, तो ये एक मेजर कॉज होता है पोल्यूशन का। आ जाते हैं हम लोग एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री क्या होता है? It is a scientific management of animals livestock including their feeding, breeding and disease control. जब हम पशु पालन करते हैं, पशु पालन यानी कि एनिमल हस्बेंड्री, तो उनके रहने का, उनके खाने का, उनकी ब्रीडिंग करने का, सारी की सारी चीज़ों का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। एक ये पूरा पूरा एक कंस्टिट्यूट करता है एनिमल हस्बेंड्री को। Animal farming include cattle, sheep, goat, poultry and fish farming. इतने सारे ऑर्गेनिजम्स, इतने सारे लिविंग बींग्स का एनिमल हस्बेंड्री को इंक्लूड किया जाता है। कैटल फार्मिंग क्या होता है? It is done for two main purpose. Of course आपको पता ही है क्या दो पर्पस होंगे। सबसे पहले होगा मिल्क का प्रोडक्शन और दूसरा होगा एक लेबर प्रोवाइड हो जाता है, एक हेल्प प्रोवाइड हो जाता है, यानी कि फार्म लेबर। आपने देखा होगा गाँव में जहाँ पर, अ, फार्मिंग हो रही होती है वहाँ पे बैलों को यूज किया जाता है ना for ploughing the land. Milk producing females are called milch animals and those used for farm labours are called draught animals. सिर्फ जिनको सिर्फ लेबर, अ, की तरह यूज किया जाता है जिन, अ, एनिमल्स को, उनको ड्रॉट एनिमल्स बोलते हैं, और जिनको मिल्क के प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है उनको मिल्च एनिमल्स बोलते हैं। Milk production depends on the duration of the lactation period, the period of milk production after the birth of the calf.
यानी कि मिल्क प्रोडक्शन किस चीज़ पे डिपेंड होता है कि जब उस मिल्च एनिमल के बच्चे होंगे तभी वो लैक्टेशन स्टार्ट कर पाएँगे। तो वो जो पीरियड होता है, वो शॉर्ट ड्यूरेशन जो होता है, वही मिल्क उसी पे मिल्क प्रोडक्शन डिपेंड होता है। Milk production can be increase by increasing the lactation period. Foreign breeds like Jersey and Brown Swiss have long lactation periods and local breeds यानी कि रेड सिंधी, साहीवाल ये सारे रेजिस्टेंट होते हैं डिसीजेस के। अब देखो इन सारे वेराइटीज में लॉन्ग लैक्टेशन पीरियड पाया जाता है और इन वेराइटीज में रेजिस्टेंस टू डिजीजेस पाए जाते हैं। अगर हम इन दोनों को क्रॉस कर देंगे तो हमारे पास जो उसकी थर्ड वेराइटी होगी, जो उसकी ऑफस्प्रिंग की वेराइटी होगी, उनमें दोनों क्वालिटीज होंगी। तो ये काम भी बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से किया जा रहा है आजकल। Cattle shelter should be clean and well ventilated with sloping floors for easy cleaning. Cattle feed should include roughage containing mainly fibers and concentrates containing pro, uh, protein and other nutrients. बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि अगर हम कैटल को ग्रो करा रहे हैं ताकि हमें उससे मिल्क मिले या फिर उस उसको हम लेबर की तरह यूज़ कर सके, तो जाहिर सी बात है हमें उससे बहुत अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स भी प्रोवाइड करने पड़ेंगे, हमें उससे अच्छा खाना देना पड़ेगा, हमें उसको अच्छा शेल्टर देना पड़ेगा, उसके लिविंग की बहुत अच्छी व्यवस्था करनी पड़ेगी, तभी वो एक अच्छा एक हेल्दी कैटल ग्रो कर सकता है। Cattle diseases are caused by parasites, bacteria and viruses. यानी कि पैरासाइट्स और बैक्टीरिया और वायरसेस से कैटल को डिजीजेस भी हो सकती है, तो उसके लिए भी हमें बहुत ज़्यादा सावधान रहना पड़ता है। External parasites cause skin diseases, internal parasites like worms affect the stomach and intestine and flukes damage the liver. Flukes जो होते हैं लिवर फ्लूक, वो लिवर को डैमेज करते हैं। जो पैरासाइट्स होते हैं एक्सटर्नल पैरासाइट्स, वो स्किन को डैमेज करते हैं। इंटरनल पैरासाइट्स स्टमक और इंटेस्टाइन को डैमेज करते हैं। तो हमें इन कैटल्स को इन सारे डिजीजेस से भी दूर रखना पड़ता है। वैक्सीनेशन करवानी पड़ती है ताकि ये बैक्टीरियल और वायरल डिजीजेस से प्रोटेक्टेड रहे। फिर आते हैं हम लोग पोल्ट्री फार्मिंग में। अब पोल्ट्री फार्मिंग क्यों होगा? ऑफ कोर्स ये एग के प्रोडक्शन के लिए होगा और चिकन मीट के लिए होगा। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उनके लिए बेसिकली पोल्ट्री फार्मिंग की जाती है ताकि उनको एक इम्प्रूव्ड वैरायटी ऑफ एग्स मिले। एग्स में प्रोटीन होता है, बहुत सारे लोगों के डाइट में, रेगुलर डाइट में ये शामिल है। चिकन मीट का, चिकन का जो मीट होता है वो भी बहुत सारे लोगों के रेगुलर डाइट में शामिल होता है। तो for that purpose poultry farming is being done. Cross breeding करवाई जाती है इंडियन वेराइटीज और फॉरेन वेराइटीज की। इंडियन वेराइटीज में असील भी इंक्लूडेड होते हैं और फॉरेन वैरायटीज में लेगहॉर्न इंक्लूड होते हैं और दोनों का जो क्रॉस होता है वो हमें एक इम्प्रूव्ड वैरायटी दे रहा होता है। For good good production of poultry birds they are given proper nutrition and kept in hygienic. अब जितने भी आप इस तरह की चीज़ें देखोगे ना, एनिमल हस्बेंड्री देखोगे या पोल्ट्री फार्मिंग देखोगे या फिश प्रोडक्शन देखोगे या बी कीपिंग देखोगे, हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को जो जिसकी भी यहाँ पे मेंशन की जा रही है, ये चीज़ याद रखना, आप अपने आंसर में भी लिख सकते हो। आप ये चीज़ ज़रूर इंक्लूड कर देना कि उनको उनके हिसाब से अच्छे न्यूट्रिएंट्स का खाना दिया जा रहा है, उनको एक प्रॉपर शेल्टर दिया जा, जा रहा है, उनको डिसीज फ्री रखने के लिए वैक्सीनेशन दी जा रही हैं, उनको आ, उस इन्वायरमेंटल कंडीशन में रखा जा रहा है जहाँ पे उसे दूसरे ऑर्गेनिजम्स डिस्टर्ब ना करें, उसके उसकी कोई हंटिंग ना करे, उसके जो प्रीडेटर्स होते हैं वो उनके आसपास ना रहे। आप ये चारों पाँचों पॉइंट्स भी अगर इंक्लूड कर दोगे ना, चाहे आपके एग्जाम में एनिमल हस्बेंड्री आ जाए, आपके एग्जाम में बी कीपिंग आ जाए, फिश प्रोडक्शन आ जाए, पोल्ट्री फार्मिंग आ जाए, ये सारे पॉइंट्स इन सब के लिए वैलिड होंगे। तो ये एक तरह ये एक ट्रिक ज़रूर यूज़ करना, पर हाँ इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना कि आप किसके आ, कौन से ऑर्गेनिज्म के बारे में किस तरह के न्यूट्रिएंट्स की बात कर रहे हो, ये थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा। सो नाउ पोल्ट्री फाउल जो है वो भी डिजीज से अफेक्ट होते हैं, वायरस, बैक्टीरिया और फंजाई और पैरासाइट्स इनको भी लग जाती हैं और इसकी वजह से इनको डिजीज हो जाता है, ये डायरेक्टली मर ही जाती है। छोटी सी नन्ही सी जान होती है, अगर इनको ये सारी डिजीज लग जाएंगी तो ये एनिमल्स की तरह इतने ज़्यादा रेजिस्टेंट नहीं होते, ये सीधा मर जाते। इसीलिए आपने सुना होगा कि जिस टाइम बर्ड फ्लू के थोड़े से भी इंडिकेशंस हो रहे होते हैं उस टाइम पे लोग चिकन लेना बंद कर देते हैं, बिकॉज कौन से चिकन में बर्ड फ्लू का वायरस है नो वन नोज, और इससे फिर इंसानों में भी वो बीमारी फैल जाएगी। They are protected from diseases by proper sanitation, spraying disinfectants and vaccination. इनको भी वैक्सीनेशन दिया जाता है, वैक्सीनेट किया जाता है, इन्हें भी डिसीजेस से प्रोटेक्ट किया जाता है बाय प्रॉपर सैनिटेशन। ये कुछ ऐसे कॉमन पॉइंट्स हैं जो आप हर जगह यूज कर सकते हो। यहाँ पर एग एग एंड ब्रॉयलर की जो प्रोडक्शन होती है वो क्या होती है, बेसिकली एग का प्रोडक्शन और चिकन की मीट होती है। अब ये क्या हो रहा है, ये डेवलप किए जा रहे हैं to produce layers for eggs और broilers for meat. Cross breeding हो रही है इंडियन वैरायटीज की, ये सारी वही सारी चीजें हैं। ब्रॉयलर चिकन जो है वो विटामिन ए, प्रोटीन और फैट से फीड किए जा रहे हैं ताकि उनका बेटर ग्रोथ हो सके। पोल्ट्री फॉल्स जो है उनको वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई और पैरासाइट लग सकता है और उनको सैनिटेशन वगैरह प्रोवाइड किया जाता है। ये सारे पिक्चर्स आप देख सकते हो, इसमें कुछ इंडियन वैरायटीज है, कुछ फॉरेन वैरायटीज है।
फिश प्रोडक्शन पे हम लोग आ जाते हैं। फिश, फिश क्या है? सोर्स ऑफ एनिमल प्रोटीन है हमारे फूड के लिए। Southern, uh, parts of the country में, यानी कि जो कोस्टल रीजन्स है वहाँ पर ये स्टेपल फूड होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा वो जो, uh, सीज और ओशियन के किनारे जितने भी शहर बसे हुए हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा फिश फार्मिंग की जाती है। तो वहाँ के लोगों के लिए fish is included in their regular diet also. So there are two ways of obtaining fish. They are from natural sources called capture fishing, किसी भी मछली को पकड़ना, कैप्चर कर लेना, या फिर उसकी फिश फार्मिंग यानी कि उसको कल्चर किया जाता है एक आर्टिफिशियल मीडियम में, बहुत सारा मतलब पानी और एक, एक सूटेबल एनवायरमेंटल कंडीशन जो भी एक फिश को चाहिए होता है वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करके उसको, उन फिशेस को ग्रो करवाया जाता है। उन फिशेस के फिर एग्स होते हैं, उन एग्स को भी वहीं पे ग्रो करवाया जाता है। तो एक तरह से उनकी एक अलग इकोसिस्टम बन जाती है artificially. The water source of fishes can be sea water or fresh water like rivers, ponds, lakes, etc. Marine fishes में क्या-क्या आ जाते हैं? They are pomfret, mackerel, tuna, sardines, etc. ये सारे बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट रिच होते हैं, इसीलिए कहते हैं ना कि सी फूड खाया करो। किसी को, आ, किसी को प्रोटीन की कमी हो रही होती है या फिर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स लेने को बोला जाता है और बोला जाता है कि अपने डाइट में सी फूड इंक्लूड करो। So why? Because they are very nutrient rich. They are caught by fishing nets from boats. बहुत ही सिंपल सी चीजें हैं, इतना तो मतलब मुझे बोलने की शायद जरूरत भी नहीं है। Some marine fishes are farmed in sea water. These include prawns, mullets, pearl spots, mussels, oysters, etcetera. We get pearls from oysters. चलो, इनलैंड फिशेस में क्या होता है? कल्चर फिशरी की जाती है फ्रेश वाटर और ब्रैकिश वाटर में, जहाँ पे सी वाटर और फ्रेश वाटर मिक्स हो जाते हैं। कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे रिवर जो है वो सी के साथ मिक्स हो रहा है, वहाँ पर क्या होगा, इस तरह की इनलैंड फिशरी देखने को मिलेगी। इसे कॉम्पोजिट फिश कल्चर भी बोलते हैं। और कॉमन फिशेस क्या-क्या होंगे इस फिश कल्चर में? रोहू, कतला, मृगल, ग्रास कार्प, सिल्वर कार्प और कॉमन कार्प। रोहू तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत सारे लोग जिनके घरों में मछली बनती होगी, मछली खाते होंगे वो लोग, उनको पता होगा रोहू, रोहू के बारे में। Very very common, most common among all the, uh, fishes. अब आ जाते हैं हम लोग बी कीपिंग में। Bee keeping is done to obtain honey and wax. कोई भी चीज़ कहीं से भी कोई भी, अ, क्वेश्चन आ जाए, चाहे वो बी कीपिंग आए, पोल्ट्री हो या, अ, फिश फार्मिंग हो, एनिमल हस्बेंड्री हो, मेन पर्पस क्या है उस चीज़ का? एनिमल हस्बेंड्री है तो या तो वो मिल्क के लिए रखा जा रहा है या तो वो लेबर के लिए रख-, रखा जा रहा है। उसी तरह से बीज को क्यों रखा जाएगा? ऑब्वियसली हनी के लिए और बीज वैक्स के लिए। दोनों का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है कमर्शियली भी, इकोनॉमिक वैल्यू बहुत ज़्यादा है हनी की। सबसे ज़्यादा सोर्स ऑफ एनर्जी और मेडिसिनल यूजेस की वजह हनी जो है वो इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। वैक्स को भी मेडिसिनल प्रिपरेशंस में और पॉलिशेस बनाने में यूज़ किया जाता है। ये जो गर्ल्स मेकअप यूज़ करती है इतना सारा, उसमें भी बहुत ज़्यादा वैक्स की अमाउंट यूज़ की जाती है। लोकल वैरायटी जो होती है बीज की, उसमें हनी प्रोडक्शन आ जाता है, इंडियन बी, रॉक बी और लिटिल बी का। And Italian variety of bee is also being used for large scale production of honey. The bees collect nectar from flowers and is converted into honey in the beehives. Bees are artificially grown in apiaries and honey is extracted by machine called honey extractors. Simple सी चीजें हैं, फ्लावर्स होंगे उसके नेक्टर से बी जो है वो नेक्टर सक करेगा और उससे वो हनी बनाएगा अपने बी हाइव में। बी हाइव से एक्सट्रैक्टर से जो है वहाँ पे हनी एक्सट्रैक्ट किया जाएगा और फिर हनी को कमर्शियली यूज किया जाएगा। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा आज। तो हमने सबसे पहले देखा कि क्रॉप यील्ड को इम्प्रूव करने के लिए कौन-कौन सी टेक्निक्स यूज किए जाते हैं, उसकी वैरायटी इंप्रूव की जाती है, उसके प्रोडक्शन इंप्रूव की जाती है, उसका प्रोटेक्शन इंप्रूव किया जाता है। उसके बाद हमने देखा कि एनिमल हस्बेंड्री क्या है, बी कीपिंग क्या है, फिश फार्मिंग क्या है, पोल्ट्री फार्मिंग क्या है और क्यों इन सबको कॉन्स्टेंटली इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे डिजीजेज हैं, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो इनको अफेक्ट करेंगे, इनको अफेक्ट करेंगे तो इनसे जुड़ी जो यील्ड होगी जिसकी वजह से लोग इसकी फार्मिंग कर रहे हैं उस चीज़ पर भी अफेक्ट पड़ेगा और उस चीज़ पे अफेक्ट पड़ेगा तो कहीं ना कहीं हमारे फूड रिसोर्सेज पर बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ेगा। तो अपनी फूड रिसोर्सेज को इम्प्रूव करने के लिए हम इतनी सारी टेक्निक्स को यूज़ करते हैं ताकि ये सारे फार्मिंग टेक्निक्स में इम्प्रूवमेंट आए और हमारे फूड रिसोर्सेज में भी इम्प्रूवमेंट आए। तो आई होप बच्चों की आपको ये वाला चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा, अच्छे से आप ब्रश अप हो गए होंगे। और जो मैंने आपको बीच में कुछ ट्रिक्स बताई है क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कि कौन से कॉमन आंसर्स आप लिख सकते हो, चाहे कोई भी क्वेश्चन आए, थोड़ा सा अगर आप कॉमन सेंस यूज कर लो तो आपके फुल में से फुल मार्क्स आएंगे। So thank you so much बच्चों एंड ऑल द बेस्ट।